हरियों फ्रेंड्स मैं आपका बहुत बहुत स्वाबत करती है तो इस तरह की जो है ड्रेस में ने आपको लास्ट वीडियो में बनानी बताई है इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप बचाक कर सकते हैं 12 से लेकर 14 नंबर के लिए लड्डू कुपाल चीकी में ने ड्रेस बनाई है तो चलिए आज हम इसकी पगड़ी बनाना शू करते हैं तो पगड़ी बनाने के लिए हमने आपर देखिए ये कार्ट बोर्ड का एक पीस कट कर लिया है और फ्रेंड से देखिए इस ड्रेस को अगर आप मुझसे तो चलिए अब हम इसकी पगड़ी बनाएंगे पगड़ी बनाने के लिए यहां पर मैंने कार्ट बोर्ड का पीस कट कर लिया है जिसकी लंबाई चुड़ाई मैं आपको बता देती हूं मैंने डबल कट किया है थोड़ा सा हलका है तो इसलिए डबल लिया है तो यह देखि एक लिए और इसकी लंबाई चुड़ाई देख लेते हैं यह देखे इसकी लंबाई यहां पर 12 इंच है ठीक है यह में 12 नंबर के लिए लड़ू गुपाल जी के लिए बना रही हूँ अगर आप 14 नंबर के लिए लेते हैं तो आप 13.5 इंच या 14 इंच लंबाई लेंगे ठ यहां पर 12 इंच लिए और इस तरह से एक लाइन डूर कर लेंगे ठीक है अब हमने क्या करना है यह देखिए यहां इस साइड से हमको डेड़ इंच रख लेना है यह देखिए इस तरह से यहां पर हम डेड़ इंच पर निशान लगा लेंगे ठीक है इस तरह से यहां पर भी हम डेड़ इंच पर ही निशान लगांगे तो इस तरह से निशान लगाने के बाद अब हमने क्या करना है यह देखिए यहां से इस तरह से हम ले जाएंगे ठीक है और इस तरह से कट कर लेंगे सीधा यहां से हमने सीधा करना है और यहां से बस हलकी सी हमने यहां डेड़ इंच पर जाकर इस शेप को इस तरह से ड्रो कर निशान लगाना है जिससे की हमने cutting कर लेनी है ये देखीं मैं यहां पर half inch किया है थोड़ा सा extra है यहां पर है वन इंच ही हम ने इसरी ओर ऐसे तिर्चा निशान लगा लेना और इसको अब हमने यहां से cut कर लेना है और यह वाली साइड को भी हम कट कर लेंगे तो यह देखिए फ्रेंड्स इस तरह से मेने इसकी कटिंग कर ली है और अब हमने इसको कवर करना है तो इस तरह से आप एक कपड़ा ले ले अपनी ड्रेस से मैचिंग करता हुआ तो इस तरह से हम इसे रखेंगे और इसको हम इस तरह से इतना चोड़ा ह мैं मैं हमने कपड़ा को फोल्ड इंगे पड़ लें ने टारीट से ऐसे ओपड़ारेयो विश्याय का फोल्ड रहा है तो यह देखिए हमारा कितना कितना एक्स्ट्रा आ रहा है मैं आपको दिखा देती हूं कि लगब आपको 6 इंच चोड़ा कपड़ा कट कर लेना है ठीक है इस तरह से अब हमने इस सिलाई लगा लिए इस पर ठीक है अब हम यहाँ पर इस सेंटर में एक कट लगाएंगे ऐसे और अब हमने इसको ऊपर की तरफ करकर एक सिलाई यहाँ पर लगानी है और एक सिलाई हमने इस तरफ लगानी है तो यह देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमने एक सिलाई लगा ली अब हमने जो यह एक्स्ट्रा कपड़ा मरा आएगा उसे हमने कट कर लेना है यह सिलाई से पहले पहले जितना मी मारा एक्ष्टा कपड़ा है यह तरह से कट कर लेंगे तो यह देखे फ्रेंड्स यहां पर मैंने इसकी पूरी कटिंग कर ली है और यह बेस बनकर रेडी हो गया है और अब हमने इसको देखिए हलका हलका ऐसे थोड़ा सा राउंड करना है ऐसे ठीक है तो है यहां पर से लिए बलो गल लगाये और इसको पेस्ट कर लेंगे, तो स्थे पहले मैं आपको यहां पर पटियां बनाई हैं की लिए वह बना ले इस तरह से देखिए जैसे आपको यह कपड़ा लेना है यह मैंने इस तरह से कपड़ा लेना है और ऐसे फोल्ड करके एक तरस से सिलाई लगा कर इसको मैंने सिधा कर लिया है और प्रेस कर लिया है तो इस तरह से आप दो पटियों को रेडी कर लें तो यहां पर मैंने दो पटियां रेडी करी हु तो यह देखिए फ्रेंड्स यहां पर मैंने इस तरह से इसको ओट क्लू को लगा लेना है ठीक है और इस तरह से हमसे पेस्ट कर लेंगे ठीक है इस तरह से पेस्ट करने के बार अब हम एक इस तरह से कार्डबोर्ट का एक पीस ले लेंगे उसको हम उपर से पेस्ट करेंगे तो इस तरह से आपको उचु दूबन लेनी है कि ऐसको आप अच्छे तरह से लगा ले अब इसको इस तरह में सैट कर लूंगी रिसे ऊपर से ढ़ी सा प्रेस करेंगे दो ये हो बैस्ट हो जाएगा य कि जोन सबस्क्राइब करेड़ी हो गया है इस तरह से आप किसी भी ड्रेस का वेस्ट बना सकते हैं तो छलिए अब मैं इसको आपको रैप करना दिखाती हूं और जो एक्स्टा ह Chili ना만 इस तो यह देखिए यहाँ पर हमने पट्टी लगानी है और इस तरफ से ऐसे रेप करेंगे ठीक है नीचे हमने इस तरह से देखिए होट गलू लगानी है ठीक है और ऐसे रेप कर लेंगे से अच्छे से तो यह देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर नीचे नीचे इस तरह से जाएंगे इस तरह से और इसे ऐसे लपेट लेंगे ठीक है और फिर हम आगे से आएंगे ऐसे फिर हम दुबारा से यहां पर हमने होट गुलू लगाते जाना है और इस तरह से पेस्ट करते जाना है ठीक है फिर हम इसे ऐसे ले जाएंगे और यहां पर की देखिए जो से हमारे आपर यह तीन रावन्ड हो जाएंगे ठीक है यह देखिया अब हमने यहां नहीं जाना अब इधर के हो जाएंगे ठीक है यह देखे ऐसे एसाएंगे और प्ट्टी suficiente यह देखिए अब मारी मतिक्त भी saos तो अब हम यहाँ पर दूसी पटी लगा लेंगे इसी के साथ ही हमने ऐसे पेस्ट कर लेना है पटी को ठीक है? और यह देखिए फिर हम यहाँ से ऐसे इस तरफ इसके उपर हो जाएंगे, ठीक है? फिर देखिए यहां से घुमाते हुए आएंगे फिर हमने पट्टी को ऐसे यह देखिए ऐसे ले आना है और इसके उपर ऐसे लेए ठीक है यह देखिए यह देखिए इसके उपर ऐसे करेंगे यहां से उपर कावर कर लेंगे फिर हम दुबारा से नीचे से आएंगे और इसे फिर ऐसे ही कावर कर लेंगे और यहां पर यह द जाएगा तो चलिए मैं से रेडी कर लेती हूं फिर डेकोरेशन करेंगे तो यह देखिए फ्रेंड्स सिंपल बेस मनकर रेडी हो गया है और अब हमने यहां पर लेस लगा लेनी है तो यहां पर मैं लेस को थोड़ा सीधी तरफ से पकड़ लेती हूँ यह देखिए इस तरह से हम लेस को ऐसे रखेंगे ठीक है यह देखिए इस तरह से पूरा गोल घुमाते हुए इस तरह से आएंगे और यह देखिए ऐसे करकर अब हम इसको ऐसे यहां पर ऐसे करते हुए इसे कवर कर लेंगे यह देखिए ऐसे करकर हम इसको पेस्ट कर लेते ह तो चलिए पेस्ट करके दिखाती हूँ तो यह देखिए इस तरह से ड्रेस की सिंपल पगड़ी बनकर रेडी हो गई है अगर आप चाहें तो यहाँ पर कलंगी भी बना कर लगा सकते हैं बट मैं इसे ऐसे ही रख रही हूँ थैंक यू फर वचिंग रादिकृष्णा मिलेंगे फिर नेक्स वीडियो में रादे रादे